जाएं दोस्तों मैं S.P.S.R. आप सभी मित्रों का सदास्य कोचिंग क्लासस के यूटूब चैनल पर हार देख स्वागत करता हूँ दोस्तों D.L.N.B.T.C. फर्स सेमेसर कंप्लिक मैथमेटिक सेक्षन के अंतरगत पमन स्रीज के वस्ट प्रसंट चलना है जिसके अंतरगर दोस्तों आप सभी मित्रों अभी तक टोटल तिरिपन प्रस्ट लगाएं यानि दोस्तों आज की क्लास में का से स्कार्टिंग होगी प्रेस्ट वसंधया दोस्तो 50-1 कुश्चन नम्मर दोस्तो 50-4 दोस्तो आप एक्जाम के तक दोस्तो लगातार आप सभी मित्र अपनी प्रेक्टिस करते रहे जितना ज्यादा दोस्तो आप तको त्यार होगा और दोस्तों आप exam में आसानी से कर पाएंगे दोस्तों मैंने आप सभी मित्रों को DLA first अवसे mathematics का पूरा complete syllabus प्रवाइड कराएं practice ये दोस्तों भी मैंने प्रवाइड कराएं very important प्रवाइड कराएं ठीक है previous year के paper प्रवाइड कराएं आप दोस्तों इस समय आपको प्रवाइड करा रहा हूँ इसके बाद दोस्तों आप सरी रिद्रों को model paper भी प्रवाइड कराएंगा तो दोस्तों जितना भी मैंने मैंटर आपको प्रवाइड कराएंगे और जो प्रवाइड करा रहा हूँ आगे जो कराओंगा दोस्तों यदि आप इतना सीख कर जाते हैं तो मुझी अमीद है यदि आपने इमानदाई से लगन के साथ मेहनत के साथ सीखा होगा तो आपके 25 में 25 नमर दोस्तों आएंगे किसी भी मित्र के बैक नहीं लगेगे चाहे उसको गड़ित आ रही हो चाहे नहीं आ रही हो क्योंकि वो हमारे साथ ये सुर्वास से जुड़ा है तो दोस्तों क्या होगा आपके तयाई दोस्तों बहुत बेतर हो रही होगी क्योंकि दोस्तों मैं ऐसा एक्षिले कर रहा है जैसे क्या syllabus प्रवाइड करा है उस का लिंग मैं आपको description box में देख पाएंगे ठीक है जली जहां से देखिए चमवन नमद उसको कुष्टन क्या करा है करा इंटर की परिच्छा में 40 प्रतिसत छात्र अंग्रेजी में अनुत्रीन होते हैं अंग्रेजी में अनुत्रीन होते हैं अनुत्रीन होते हैं आगे दोस्तों आपसे कह रहा है तथा 45 प्रतिसत कामर्स तथा गड़ित में अनुत्रीन होते हैं आगे दोस्तों आपसे कह रहा है अनुत्रीन होते हैं यदि दोनों विशयों में विशयों में यद दोनों विशयों में 25 प्रतिसत छात्र अनुत्रीन होते हैं हैं तो दोस्थों, आपसे कहे रहा है तो कुल अणुत्रीन, छात्रों का प्रतिसत होगा तो कुल अनुत्रीन अनुत्रीन छात्रों का प्रतिसत होगा प्रतिसत होगा देखे प्रसिंद बड़ा है पर दोस्तो एंसर इसका आसान है कैसे करेंगे बहुत ध्यान समझेगे इस चार आपसन है पहला दूसरा तीसरा एंड चौथा जहां समझेगे पहला दोस्तो आपके पास जो आपसन है वो है 60 प्रतिसत दूसरा दोस्तो आपके पास आपसन है जो 20 प्रतिसत तीसरा आपसन दोस्तो आपके पास 65 प्रतिसत एंड चौथा दोस्तो जो आपसन है आपके पास पंदा प्रतिसत ठीक है इतने आपसन दे रखे दोस्तो ध्यान समझेगा आप से कह रहा है कि करा इंटर की परिछा में 40 प्रसेद चात्र अंग्रेजी में अनुत्रीण होए । तथा 45 प्रसेद चात्र कामास का गडित में अनुत्रीण होए कई ज़री दोनों भी सेवाइब मतलब क्या अंग्रेजी और कामास गडीत को यहां एक भी से मालने कुस समाइड ही वह से यहां पर एक बीसे लिखता कैंज यहां तो कामास रिखता यहां गडीत लिखता तो थोड़ा प्रसंद और स्वरस्थ हो जाता पर इन्होंने कामास और इस दोनों में 25% छात्र होते हैं, तो कुल कितरे अनुत्री छात्रों का प्रत्साद आता है, जहां समझेगा, जीतर के बादर समझेगा, ये और ये दो बना लिया, ठीक है, पहला दोस्तों जो पुरा गोला है, इसमें मालेते हैं हमारे क्या 40% अंग्रेजी के, किसके हैं, अंग्रेजी के हैं, और दूसरा गोला दोस्तों इसमें कितने हैं 45%, इसमें मालेते हैं मैत, मैत के हैं, गडित के हैं, और ये ही दोस्तों गडित तथा कामर्स लिखा है, तो तथा कामर्स, कामर्स, गडित तथा कामर्स के हैं, और कह रहा है, ये दोनों में 25% अनुत्रीन हो पूछें अंग्रे जी में कितने अनुत्यतेमों और चालीस प्रसेंट अंग्रेजी हें। जोसमें से क्या यहां चालीस प्रसेंट में गटाहा दें दूस्त प्रसेंट इसेंट होता उनकुल क्ट्रिवा करें तुर नाचेगा गरीत था कामार्स थिखे पर अंग्रेजीत था गरीत में 25 परसाइब तो 45 परसेजिज तो 25 गटादें तो 200 कितना पेजिए चया था हमारा 20 परसेट और दो स्कुप्रसेट यहां थे खाली गरीत था यहां पर अफैर गरीत था कर्या कहा थे टो तो 40% अंग्रेजी में नुत्रीन हुए, 45% दोस्तों गड़ित में नुत्रीन हुए, दोनों में दोस्तों, अंग्रेजी तो था गड़ित में, इंग्लिस and मैंस, ये दोनों में मालेते हैं, मान के 25% नुत्रीन हुए, तो आप से पुरा कुल अनुत्रीन छात्रों का परसाद तो केवल अंग्रेजी मी कितने नुत्रीन होई तो अंग्रेजी में 6जीने만 गटादिया थो 15% केवल 45% अनुत्रीन होई है और दोनों में कितना है 25% और 3 इसे तीनों को जोड़ दिया 6% हो गया ठीक है तो आई वह मुझे उम्मीद है कि यह आप समझ पाइंगे तो चित्र के मातिम से दोस्तों ऐसा परसन आता है तो इस तरीके से दोस्तों बनाएंगे ज्यादा किलियर हो जाएगा ठीक है इसके जब्पन नम्मर दोस्तों आप से कह रहा है 55 कह रहा है डंड आरेक में डंड आरेक में आरेक में डंड की लंबाई डंड की लंबाई समान नुपाती होगी जहां समझेगा डंड आरेक में डंड की लंबाई समान नुपाती होगी किसके आप से देखें पहला आप से दोस्तों आपके पास है संगत बारम बारता के संगत बारम बारता के दूसरा संगत संचाई बारम बारता के तीसरा आपसन दूसरा आपके पास है डंड की चोथाई के चोथाई के चोथा आपसन दोस्तों आपके पास संगत बारम बारता संगत बारम बारता के वर्ग मूल के ये चार आपसन दोस्तों नोट करिये फटाफट चारो आपसन दोस्तों फटाफट दोस्तों नोट करिये हो गया अध्यास समझे आपसे कहे रहा डंड आरेक में डंड की लंबाए समान पाती हुद्य दोसों डंड आरेक कहले या डंड आलेक कहले या बार ग्राप कहले खीक है चाहे आपसे पांच बच्चे, पांच बिद्यार्थी, जैसे रोहन, सोहन, पृती, नमिता और क्या वारस्म परिच्छा में, प्रमत्तांक बैदे हुद्यार्थी जिनसे नाम यहां पर लिखते हैं और प्ताप्ता यहां पर लिखते हैं इस साइड में आप जो विद्याद na मoca कानixa सश्श Łद a सबंदा में सब्सक्रास मुसenga 확인 होगा इस तरीके से नंबाइ। आपके क्या होतनी समानुपाती होती। ठीक है? जब नाम है, जिससे लिए इसाप से लिए दूबर बढ़ेंगे, वसे लिए अधारेक बढ़ेंगे, भागे तो समानुपाती होगा। ठीक है बाच्मन में आगई नहीं बागी कोई अप्षे स्यद आ कि ना तो संगेत संथाई आ ट्मॉन कि बग्हारताकि संगत बारमशन के समानपर्थी होता है अगला दिखीए अच्छा संथे दूसर हो बगृब है तशत॥ा आपको सबस्ता है है फच्वाइरा 呢 नम्बर देखिया 55 55 नम्बर दो आपसे कह रहा है 55 अच्छा यह पच्छपन था ही वह चवबन था यह पच्छपन नम्बर देखिया 56 नम्बर निम्नांकित वेंजकों में से विजातिय वेंजक है अब धहां समझे निम्नांकित में विजातिय वेंजक है समझे क्या क्या आपसे ने पहला है 3x कामा 3x दूसरा है 7y कामा 7y तीसरा है z कामा z square न चौथा इन में से कोई नहीं इन में से इन में से कोई नहीं कोई नहीं ध्याँ समझे तो दोस्तों विजाती और सजाती बंजग विजाती और सजाती बंजग सजाती बंजग जैसे विजाती बंजग पूछा है सजाती बंजग भी पूँ सकता है देखें जिसमें वेरेबल वैरेबल क्या होते हैं चर्व बतलब चर्व वैरेबल से एक्स वाई जड्ड जिनकी वैरेबल दूस्तों क्या लगाता है बदलती रहते हैं जिनकी वैरेबल क्या होते हैं एक दो तीन चार पांच यह हमारे क्या है सब अचर्व है कि नहीं ऐसे और भी हो सकते हैं ऐसे दोस्त सजाती विंजक है और देखने में सजाती विंजक ही जुडते हैं सजाती विंजक ही घटते हैं सजाती विंजक ही जुडएंगे सजाती विंजक ही जुडएंगे जुडएंगे घटेंगे जांसरी से एक्स यहां भी एक्स यहां भी तो देखे देखे यहां भी एक्स यहां भ तो फिरी जड प्लस का फोर जड स्कॉर तो दोस्तो अब इसके आगे इसको मिसाल बना ही कर सकते हैं बस इतना कर सकते हैं जड यहां तामा ले सकते हैं जड के यहां तामा ले इसको जोड नहीं सकते हैं और यही ची लिखी होती 3 जड प्लस का 4 जड लिखा होता 3 जड प्लस 4 जड 7 जड हो जाता इसको जोड सकते है क्योंकि सजाती वेंजग है वेंजग यहां पर भी यहां पर भी पर यह विजाती वेंजग है यहां पावर अलग है यहां पावर अलग है इसलिए सजाती वेंजग ही जुडएंगे सजाती वेंजग ही घटेंगे ठीक है तो इसमें सब विजाती वेंजग ने कौनता हो गाए जड कामा जड इसको रहां आपका नमबर तीसरा अगला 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 ध्यान से देखेगा चा छ्छट के बाद फृक्रणर के वासराडा पशाड प्रणर के वासराड़ है शापपणर के बाद फासराद नमबर अगला चाह ओर 6 और P का योग फल है खेक है 6 और P का योग फल द्यान समझे आप्षन क्या क्या है पहला दूसरा आप्षन आपके पास 6P दूसरा आप्षन 6 प्लस P तीसरा आप्षन P मैनस 6 और चौथा आप्षन इन में से कोई नहीं द्यान से समझे आपसे करा 6 और P का योग फल होगा देखिए 6 हमारा अचार है और P हमारा अचार है तो जुड़ेंगे तो सिर्फ 6 प्लस P लिस सकते हैं और कुछ नहीं यह ने की 6P कर दे यह मल्टिप्लाइ 6 और P का ये तो कैता गुरान फल बताई है तो 6P हो सकता पर योग फल कहेगा तो 6 और P ही होगा 6 प्लस P होगा ठीक है चलिए अगला 57 के बाद 58 नमर देखिए 58 नमर दोस आपसे कह रहा है 58 कह रहा है निम्नांकित निम्नांकित वेंजकों में निम्नांकित वेंजकों में से वेंजकों में से दुई पदी वेंजक दुई पदी वेंजक निम्नांकित वेंजकों में से दुई पदी वेंजक है अब ध्यास समझें आपसम दगे पहला 17 y की पावर 5 2xy प्लस x x प्लस y प्लस पी और जो था इन में से कोई नहीं जहां समझें 2 पद ही मतलब जिसमें 2 पद होते हैं मैंने आता है था जब b आपको पद गिनने हो तो दोसों पद गिनने के लिए आप प्लस मैनस गिनने जितने प्लस मैनस होंगे उससे एक ज्यादा पद हो जिसमें प्लस का एक ही प्लस है इसमें एक ही प्लस है इसमें प्लस नजर ही नहीं आ रहे है यहां तो सब तरह प्लस का य पर यहां अलग से प्लस लगा नहीं इसलिए तो एक प्लस लगा है इसमें देख प्लस एक है, तो देखें, दो पद हो जाएगे, तो तीन पद हो जाएगे, एक प्लस एक मैंस लगा होगा, तब भी दोस्तों क्या, तीन पद हो जाएगे, जितने प्लस मैंस लगेंगे, उससे एक ज़्यादा पद दोस्तों होता है, ठीक है, गिल लिखिया करिए, उससे प्ल A9 आप करत तीन होगै तीन असमान के से निन असमान है कि अश्य जाओं वाले माले तीन असमान वुंजाओं वाले तरी भुजों को कहते हैं त्री भुजों को कहते हैं कहते हैं द्यान समझे आप से कहरा तीन असमान भुजाओं वाले त्रिभुजों को कहते हैं देखे पहला आपसन क्या है पहला संभाहू त्रिभुज दूसरा आपसन दोसो विसम्बाहू त्रिभुज त्रिभुज तीसरा आपसन दोसर आपको दे रखा है समकौन त्रिभुज समकौन त्रिभुज चौथा दोसर आपसन है नियून कौन त्रिभुज नियून एक्यूट एंगल एक्यूट एंगल नियून कौन बुत सम्भावत exemplo ऐसा त्रिबुट जिसकी तीनो बुजाए में बराबर होती है तीनो बुजाए क्या होंगी सम माने समाव, सम माने समान, बाव माने पुजा, एसा त्रिपुज जिसके तीनों पुजाएं बराबर होती है, सम बाव त्रिपुज कहलाता है, एसा त्रिपुज जिसके तीनों पुजाएं अलग-अलग होती है, सम बाव त्रिपुज कहलाता है, सम कौन त्रिपुज जिसका प्रतेक कोन 90 डिग्रीस से कम होता है नियोन कोन करलाता है ठीक है चलिए या कह लिए जिसमें एक कोन यदि आपका 90 से कम है तो बागी सारे कोन भी दोस्तों 90 से ही कम होंगे आपके यह तो पक्काद है किसमें क्या होगा प्रतेख कोन 90 से कम हों प्रतेख सारे वड्म् repeating कहले है , तो दोस्तेवेलिग कहले हैं याधी प्रतेहे हिर्म spectrum ,नब्य से कम हुए तो में जब सारे दियों कह रहा है ध्यास समझेगा नोट करते रहे है फटेबर कह रहा है तीन समान भुजाओं वाले त्रिभुज को कहते हैं तीन समान भुजाओं तीन समान भुजाओं वाले वाले त्रिभुज को कहते है कहते हैं अच्छ कि पार्ट नंब्र कहों सा है चार पार्ट इसके करा सुक्यों यह पांच फॉझा है चले घोंगे यही आप der סश अलाग लग works न Alrighty Wird ठेके दिखेंगे इससे कोई सर्ट पढ़ेगा नहीं आपको पता हमना चे पी तीन समान बुजाओं वाले तरिबुज को कहते हैं संबाव तरिबुज कहते हैं साथ के बाट एक सर्ट नमबर देखें एकसर नमर दोस्तौ आप से कह रहा है द्यान से दो समान भुजाओं वाले त्रिभुज को कहते हैं दो समान भुजाओं दो समान भुजाओं वाले त्रिभुज त्रिभुज को कहते हैं कहते हैं द्यान समझे, इसके आपसम क्या क्या रिखें हैं, देखें कब, पहला आपसम दोस्तों आपके पास है, विसम, विसम बाव, दो, ने, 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 हाँ, चलो, विसम बाव तेरे बुझे, दूसरा आपसम दोस्तों है, आपके पास, सम, द्विबाव, त्रिभुझे, तीसरा आपसम दोस्तों आपके पास है, समबाव त्रिभुझे, समबाव त्रिभुझे, एड़ चौथा आपसम है, आपके पास, इने में से कोई नहीं, इने में से, इने में से कोई नहीं, नना अब भी इसकी बात कर रहा है अब ध्यान समझें आप से दोस्तों कह रहा है क्या दो समान भुजाओं वाले त्रिभुज को कहते हैं तो दो समान भुजाओं जैसे क्या दो समान भुजाओं जैसे ये भुजाओं इसके बराबर हो तो A, B, C तो क्यांकिते हैं सम्भाव तुरी मताएं जिसके तीनों बजाएं समान हो अगला दिखीक 61 के बाद दोस्तो 62 62 62 दोस्तो आपसे कहा रहा है प्रतेक नियून कोण वाले त्रिभुज प्रतेक नियून कोण वाले त्रिभुज को कहते है कहते हैं प्रतेक नियून कोण वाले त्रिभुज को कहते हैं इसके चारो आपसे दोस्तो देखेएगा प्रतेक प्रतेक नियून कोण वाले त्रिभुज अधिक कोण वाले त्रिभुज दूसरा आपसन दोस्तो आपके पास है नियून कोण वाले त्रिभुज अधिक है इसके बाद तीसरा आपसन ने वैसे कोई नहीं अब ध्यांस समझेगा आपसे रहा प्रतेक नियून कोण वाले त्रिभुज को कहते आपके इसका प्रतेक नियून कोण वाले त्रिभुज है और यह हमाने मालेनते 50 ठीक है सताथ हो चैब्वर इसका कम से कम एक कान 50 से ज्यादा हो कि इसका कम से कम यह से यह बना ले एक त्रिबूच नाम हो गया A B C यह माल लेते हैं हमारा है यह 110 डिगरी ठीक है तो ऐसा त्रिबूच जिसका क्या स्मकौन त्रिबूच अभी महीन आता है ऐसा त्रिबूच जिसका क्या हो एक कोण 90 डिगरी का होगा तो वह हमारा समकौन त्रिबूच क्या लाएगा A B C ठीक है अब 62 के बाद दोस्तों 63 नमर देखेगा समझपे रहेगा जो मैं explain कर रहा हूं अलग से तो उसको भी ध्यान दखेगा क्योंकि एक एक अब्जेक्टिव में दो दो तीन तीन अब्जेक्टिव बन जाएंगे जिस explanation आपने अच्छे से समझ नहीं है मासट के बाद दोस्तों कहें तब 63 नमर दोस्तों आपसे कह रहा है सम द्विबाव सम कोण त्रीभूज में सम द्विबाव सम कोण त्रीभूज में दो कोड़ों का योग होता है दो कोड़ों का योग होता है ध्यान सा समझिये पहला आपसन 180 डिगरी दूसरा आपसन 360 डिगरी तीसरा आपसन 90 डिगरी और चौथा आपसन 270 डिगरी यह चार आपसन दोस्तों दे रखे आपसे करा समदिबाव समकोन त्रिभुज में दो कोनों का योग फल होता समदिबाव समकोन त्रिभुज यानि इक देखें सम्धिबाव हो और सम्कॉन त्रिपुज़ हो जैसे ये A, B, C या भूज़ा इसके बराबर हो और ये हमारा एक कोण 9P-Degree हो तो ऐसे त्रिपुज सम्धिबाव सम्कॉन त्रिपुज में दो कोणों का युख़ इतना हो पुल्हां मेंचें तो कॉन बचा जाकर दूसरा कॉन बचान नंगे तो की यूद्ध होगां क्यों क्यों कि आप जांए त्रिए के तीनों अन्ता कॉनों का यूख़ल 180 दिग्री होता जब उसमें से एक नब्वे डिग्री हो चुका है तो 180 में से नब्वे गटाएगे नब्वे इत बज़ेगा यानि कि एंगल A और एंगल B का योफ़ किसके बराबर होगा नब्वे डिग्री के बराबर हो जाएगा यानि कि आपसर नमर दोस्तों हमारा कह रहा है आयत का प्रते कोण होता है जहां समझेगा कितने का होता है पहला अपसर दोस्तों 90 डिग्री दूसरा अपसन 180 डिग्री तीसरा अपसन 270 डिग्री और चोथा अपसन 360 डिग्री तो दोस्तों आप जानते है आयत का प्रते कोण कितने का होता है 90 डिग्री का होता है यह हमारा क्या आयत A, B, C, D यह आयत है तो आयत का जो प्रते कोण होता है वह दोस्तों हमारा 90 डिग्री का होता है कितने का होता है 90 डिग्री का होता है इस बात को तो मैंने क्या property भी बताएं आपको याप तो नमर पहला से हो जाएगा तो दोस्तों आज की class आप सभी तो कैसी लगए comment बास में दोस्तों जरूर बताएगा अभी इस series में प्रसंद और बचे हैं वो आगे के partner देखने के लिए मिलेंगे इस वीडियो को आप अपन तो सुसत रहे हैं मसत रहे हैं मुस्कुराती रहे है थैंक यू सोमा दोस्तो राधे राधे दोस्तो